एक समय पर मोबाइल कंपनियों की पहली पसंद चाइना था, लेकिन आज भारत बड़ी बड़ी मोबाइल कंपनियों की फर्स्ट चॉइस है। आज के समय में भारत में बड़ी और नामी मोबाइल कंपनियां फोन बना रही हैं।
और वो ये है कि एप्पल जो है उन्होंने कहा है कि वो 5 लाख नौकरियां जो है वो भारत में क्रिएट करने जा रहे हैं कुछ अगले 3 साल के अंदर। और जो मैं कह रहा हूँ कि एक global manufacturing environment and business environment के ऊपर जो असर चीज़ डालने वाली है वो ये है कि आईफोन ने कहा है कि वो अपनी almost half of the supply chain जो है वो चीन से इंडिया की तरफ लेके जा रहे हैं।
जो आईफोन है उसने इंडिया में अपनी प्रोडक्शन डबल कर दी है। 2024 में ही 14 बिलियन डॉलर्स उसने कर दिए हैं। प्रोडक्शन इतनी ज्यादा हुई और इंडिया से जो है वो अब चाइना की जगह लेने जा रहा है। लेकिन ये जो आखिर में मैंने सेंटेंस बोला कि इंडिया चाइना की जगह लेने जा रहा है।
जी एप्पल कंपनी जो है, जी हाँ, वो भारत में जो है अपने जितने उनके ऑफिसेज या कहिए जो वहां पर चाइना में जो काम हो रहा है, यानी कि जो उनकी फैक्ट्रीज चाइना में है, जो मैन्युफैक्चरिंग का काम चाइना में हो रहा है, कोशिश की जा रही है कि उसको भारत में शिफ्ट किया जाए और आहिस्ता आहिस्ता करके भारत में शिफ्ट किया जाएगा, ये भी बताया जा रहा है। उससे जो है तकरीबन 5 लाख जॉब्स क्रिएट की जाएंगी।
ICEA ने कुछ आंकड़े भी जारी किए हैं। पिछले 10 वर्षों में भारत में 20 लाख करोड़ रुपए के मोबाइल फोन्स बने हैं। पिछले 10 वर्षों में मोबाइल फोन के उत्पादन में 2000% और निर्यात में 7500% की वृद्धि हुई है।
ये सारी एक ही चीज़ें हैं, लेकिन इसका मतलब ये है कि चाइना से कारोबार को निकालना है और कहीं और लेके जाना है और ये चीज़ें। अब आपको पता है एप्पल बहुत बड़ा टेक जायंट है, अगर अपनी half of the supply chain वो इंडिया लेके आना चाह रहे हैं, ठीक है जी। अभी सुनने में ये आ रहा है कि जो
जय हिंद दोस्तों। कल के दिन एप्पल कंपनी ने भारत के लिए बहुत बड़ा अनाउंसमेंट किया और दोस्तों इसको सुन के चाइना को भी सांप सूंघ गया। दोस्तों ये अनाउंसमेंट ये थी कि आने वाले 2 से 3 सालों में एप्पल जो है भारत में लगभग 5 लाख जॉब अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करने वाला है और इसी के साथ साथ जो एप्पल है वो भारत में प्रोडक्शन को डबल करने वाला है। ठीक है, बहुत बड़ी बात है। और ये जो डबल करेगा ये चाइना से कटौती करके डबल करेगा। अब दोस्तों क्योंकि एप्पल तो यूएसए की कंपनी है तो चाइना कुछ कह भी नहीं सकता। दोस्तों जब शुरू शुरू में भारत आई थी एप्पल कंपनी, जब भारत में मैन्युफैक्चरिंग शुरू की थी एप्पल ने, तब उस समय चाइना ने बहुत प्रोपेगेंडा फैलाया था कि भाई भारत में एप्पल बनेगा तो दुनिया में बिकेगा नहीं। लेकिन दोस्तों एप्पल कंपनी ने ये एनालाइज किया कि भाई चाहे चाइना में बने, चाहे भारत में बने, चाहे ताइवान में बने, चाहे यूएसए में बने, ठीक है, उतने ही स्पीड से एप्पल की फ़ोनें सेल हो रही। ठीक है, सो उन्होंने कहा भाई क्योंकि चाइना यूएसए का विवाद भी बहुत है और चाइना में डिस्टर्बेंस भी बहुत है क्योंकि उनकी अर्थव्यवस्था भी डाउन जा रही है, सभी कंपनियां छोड़ छोड़ के वहां से भाग रही हैं। सो भारत में एज कंपेयर स्टेबिलिटी भी है, पीस भी है, सस्ता लेबर भी है, उपलब्धता भी है। ठीक है, सो वो उन्होंने डिसीजन लिया कि भारत में अब मैन्युफैक्चर अपना धीरे धीरे बढ़ाएंगे। और दोस्तों सिर्फ एप्पल ही नहीं, दुनिया भर की तमाम कंपनीज भारत में, खास करके स्मार्टफोन कंपनीज भारत में बहुत तेज़ी से अपने कंपनी का विस्तार कर रही हैं।
भारत में बिकने वाले 97% मोबाइल फोन अब भारत खुद बना रहा है। आपने कई बार पीएम modi को आत्मनिर्भर भारत की बात कहते सुना होगा। मेक इन इंडिया कार्यक्रम भी उसी कड़ी का हिस्सा है और इसी के तहत सरकार देश में मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा दे रही है।
निकल रहा है। सो उन्होंने जिसको कहा है कि ये डी रिस्किंग है या डी कपलिंग है, या इसको आप कह लेते हैं चाइना प्लस वन स्ट्रैटेजी, ठीक है। ये सारी एक ही चीज़ें हैं, लेकिन इसका मतलब ये है कि चाइना से कारोबार को निकालना है और कहीं और लेके जाना है, और ये चीज़ें। अब आपको पता है एप्पल बहुत बड़ा टेक जायंट है, अगर अपनी half of the supply chain वो इंडिया लेके आना चाह रहे हैं, ठीक है जी। अभी सुनने में ये आ रहा है कि जो इस वक्त जो करंटली जो डोमेस्टिक जो इस वक्त प्रोडक्शन चल रही है वो तकरीबन 11 से 12% चल रही है, जो कि उसको 18% के करीब लेके जाना चाहते हैं, जबकि इंडिया चाइना के अंदर कोई 28% के करीब है। ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है for Indian youth, for Indian business, for Indian economy, Indian politics, for the favourable environment for which they are working, and एक ओवरऑल जो जिसे कहते हैं ना कि एक एनवायरनमेंट कम्प्लीटली चेंज जो है वो हो जाएगा। और इस हवाले से आप देखें, जैसे कहा कि 13-14% जो है वो इंडिया मैन्युफैक्चर कर रहा है, सॉरी इंडिया के अंदर एप्पल 14% मैन्युफैक्चर कर रहा है, जबकि चाइना के अंदर 41% कर रहा है। सो ये आप देखें कि ये कितनी बड़ी तादाद में ये 14 से वो 20% जाना चाहते हैं within the next 5 years की बात हो रही है। सो अगर ये 20% पे चले जाते हैं तो that's a big news in fact. और आपको पता है जितनी भी एप्पल्स की जॉब है, एप्पल की जॉब्स हैं, ये ब्लू कॉलर जॉब है। और अगर आप ये देखें कि इस तरह वो अगर कोई 1.5 लाख के करीब डायरेक्ट जॉब्स क्रिएट कर रहे हैं, 3 लाख के करीब इनडायरेक्ट जॉब्स क्रिएट कर रहे हैं। और सुनने में ये आ रहा है कि जो फॉक्सकॉन है, टाटा है, जो सेलकॉम्प है, ये रेजिडेंशियल फैसिलिटीज़ भी देंगे फैक्ट्री एम्प्लॉयज़ को। और तकरीबन तकरीबन 78,000 यूनिट्स प्लान है तमिलनाडु के अंदर। सो इसको अगर आप सिर्फ देखते जाएं कि जिसे वो कहते हैं ना कि ये एक ब्लू कॉलर जॉब जो है उसके लिए एक बहुत बड़ा इकोसिस्टम तैयार हो रहा है। और ये सारी बात है, वो जिसे कहते हैं ना, it won't stop here. The Foxconn, Tata, Celcom, Apple, ये यहाँ पे नहीं खड़ा होगा। और बहुत सारी जो जिसे वो कहते हैं ना, क्योंकि टाटा इलेक्ट्रॉनिक भी सप्लायर है, सेलकॉम टेक्नोलॉजीज भी सप्लायर है, फॉक्सलिंक, सनवुड, बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जो कि सप्लायर हैं टू इसको क्या नाम है, एप्पल को, और बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं।
अब ये सुनने में आ रहा है कि 2030 तक एप्पल जो है वो को 50 मिलियन डिवाइसेस जो है, 1 मिलियन 10 लाख है, ठीक है जी, तो 10 मिलियन आपका 1 करोड़ है, तो 50 मिलियन 5 करोड़ डिवाइसेस इंडिया से तैयार करेंगे। सो 5 करोड़ बहुत बड़ा नंबर होता है। मैं समझता हूँ कि इसको अगर आप ये देखें कि ये जो एप्पल की जो प्रोडक्शन है, ठीक है, पिछले साल मेरे ख्याल कोई 1 लाख करोड़ जो है उसको उन्होंने क्रॉस किया। तो इसमें ये भी आता है कि एक तरफ वो जिसे कहते हैं ना कि एक तरफ दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनीज को एक मौका मिल रहा है कि वो इधर आ रहे हैं, फिर जो दूसरे इस तरह की कंपनीज हैं, सप्लायर हैं, उनको मज़ीद मौका मिल रहा है कि भाई चलो वहाँ चलते हैं, वहाँ काम है, कारोबार है, वहाँ इस तरह की चीज़ें हैं। सो ये चीज़ें तो अब आपके सामने हैं। सो जैसे मैंने कहा कि 1.5 लाख जॉब्स पहले क्रिएट हैं, तो 3 लाख के करीब वो मज़ीद करने जा रहे हैं। और ये जो 5 लाख अगर वो जॉब्स क्रिएट कर देते हैं तो एप्पल देखें, एप्पल ने अभी स्टोर बनाया है इंडिया के अंदर, मेरा ख्याल है पिछले साल। तो इसके इमेजिन करें, सिर्फ इमेजिन करें कि इंडिया इतना ज़्यादा रेवेन्यू दे रहा है उनको, लेकिन स्टोर अभी बनाया उन्होंने। इंडिया इतना ज़्यादा उनको रेवेन्यू दे रहा है, लेकिन उन्होंने स्टोर इंडिया के अंदर अभी बनाया। ये जो जितने भी वेस्टर्न ममालिक हैं, हमें तो गैस नहीं मिल रही भाई, हम तो गैस नहीं ले सकते, ठीक है, हमारे तो छोटे मोटे कारोबार नहीं चल रहे यहाँ पे। चीनी आए थे, चीनियों को मार मार के भगा दिया हमने, और कुछ हमने मारा, कुछ जो हमारा यहाँ पे जो मिलिटेंट्स का इकोसिस्टम है इस खित्ते के अंदर उन्होंने भगाया, कुछ खित्ते के ममालिक ने गेम डाली, उन्होंने कहा भाई ये this is the best मौका कि पाकिस्तान को ज़रा नाको चने चबाएँ, इनको ज़रा इनको सेट करें। ये भी बड़े एडवेंचर्स करते रहे हैं दुनिया के दूसरे मुल्कों के अंदर। Now it's their time to pay back. So जब दुनिया को समझ लगी so they we are getting what हमारे बारे में कहा था ना कि जो हमने बीज बोए थे वही काट रहे हैं। ये एक वो चलता है जैसे हिलरी क्लिंटन को कहा था if you will grow vipers at your backyard they can bite you. अब क्वेश्चन ये है कि हिलरी क्लिंटन से बंदा पूछे कि ये वाइपर्स आपने और हमने मिल के बोए थे, लेकिन अब जब आपके भी फौजी मारे गए, आपने भी 18 साल जंग लड़ी अफगानिस्तान के अंदर, लेकिन वो ज़ाहिर बात है वो वेस्टर्न ममालिक जो है वो आते हैं यहाँ पे आके तजर्बे करके चले जाते हैं। हमारी कौमें जो हैं वो बेवकूफ़ बन जाती हैं। हमें पहले कहा गया तालिबान बन जाओ, ये तालिबान बन जाओ, कौम मिलिटेंट बन जाओ, मिलिटेंट बन के कहा गया जहादी बन जाओ, जहादी बन जाए, जो थे वो।
तो दोस्तों इस तथ्य का अंदाजा आप इसी से लगा सकते हैं कि इस समय भारत दुनिया में सेकंड लार्जेस्ट स्मार्टफोन का उत्पादक देश है। चाइना के बाद दुनिया में सबसे ज़्यादा फ़ोन बनाता है भारत और सेल करता है। दोस्तों आज हम अपने ज़रूरत के 97% खुद भारत में बनाते हैं, ठीक है। पहले तो असेंबल होता था लेकिन अब भारत में बनता है। जितने भी चीनी स्मार्टफोन यूज़ करते हैं आप लोग, चाहे वो Xiaomi हो, Oppo, Vivo हो, तमाम हो, वो होते तो चाइना के, ओरिजिन उनका चाइना का होता है कंपनीज, लेकिन भारतीय गवर्नमेंट ने कहा ये नहीं कि डायरेक्ट वहाँ से फ़ोन बना के यहाँ भेज दो, नहीं, आप पार्ट लेके आओ, ठीक है, उसको जितने पार्ट हो सके भारत से खरीदो, ठीक है, और उसको भारत में ही बनाओ। भारत में बना बनाया फ़ोन चाइना से आके नहीं बिकेगा, ये गवर्नमेंट ने कह रखा है, ठीक है। सो चाइनीज़ कंपनीज भी अब भारत में मैन्युफैक्चरिंग करती है। और दोस्तों हैरानजनक बात ये लगी कि चाइनीज़ कंपनीज खुद कहती हैं कि यार भारत में तो हमें बनाना सस्ता पड़ जाता है, क्योंकि यहाँ पे लेबर भी चीप है, इक्विपमेंट्स भी ज़्यादा अच्छे से मिल जाते हैं, सस्ते मिल जाते हैं, जबकि चाइना में बनाने में उनको दिक्कतें होती है। सो चाइनीज़ कंपनी भी भारत में ही अपना प्रोडक्ट बना के दुनिया में बेच रही है एज़ कम्पेयर चाइना में बनाने, ठीक है। तो इससे भारत को काफ़ी ज़्यादा फायदा हुआ है। अब आप इसी से समझ लीजिए कि 140 करोड़ की आबादी है, लगभग हर 2-3 सालों में फ़ोन अधिकतर, मैं ये नहीं कह रहा हूँ सभी लोग, लेकिन हाँ हर 2-3 सालों में अधिकतर लोग फ़ोन चेंज करते हैं अपना, और 97% हम अपने ज़रूरत की फ़ोन खुद भारत में ही बनाते हैं। 3% जो हम दूसरे देशों से मंगाते हैं वो कोई दूसरे ब्रांड के होते हैं जो मतलब यार एक आध देश में ही चलते हैं, जैसे ब्लैकबेरी हो गया, ठीक है, और भी ऐसी कंपनीज है जो भाई नाम बड़े रेयर हैं, ठीक है, वो नहीं मिल सकते भारत में, उनको ही हम 3% एक्सपोर्ट करते हैं। सो ये कंडीशन है इस समय भारत की, ठीक है। 2014 में जब भारत था तब दोस्तों आप लोगों को जान के दुख होगा कि सिर्फ और सिर्फ 18% फ़ोन भारत खुद अपने देश में बनाता था। आज के समय में 97%। Can you imagine 10 साल में। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, जुड़े रहे ऐसी वीडियोस के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।